JCERT class six science chapter 15 स्वच्छता की ओर बढ़ते कदम, ऑल क्वेश्चन एंड आंसर। पहला प्रश्न, लाल केचुए किस प्रकार के कचरे को कंपोस्ट में परिवर्तित नहीं करते? और इसका उत्तर है प्लास्टिक के थैले, टीन, बोतलें, कांच, एल्युमिनियम फॉयल, टूटी हुई चूड़ियां आदि। दो नंबर प्रश्न है, क्या आपने अपने कंपोस्ट गड्ढे में लाल केचुओं के अतिरिक्त किसी अन्य जीव को भी देखा है? यदि हाँ तो उसका नाम जानने का प्रयास करें, उनका चित्र भी बनाएं। इसका उत्तर है, कभी-कभी हमें कीट, कृमि, कीटाणु, मकड़ी आदि दिखाई पड़ते हैं। यहाँ अन्य सूक्ष्म जीव भी होते हैं। आगे तीन नंबर प्रश्न है, घर में बचे हुए भोजन का आप क्या करते हैं? और इसका उत्तर है, उचित रूप से संरक्षित रखते हैं और पुनः उपयोग करते हैं। इसे अन्य खाद्य के साथ तैयार करके इस्तेमाल करते हैं। आगे चार नंबर प्रश्न है, यदि आपको एवं आपके मित्र को किसी पार्टी में प्लास्टिक की प्लेट अथवा केले के पत्ते में खाने का विकल्प दिया जाए तो आप क्या चुनेंगे और क्यों? इसका उत्तर है केले के पत्ते में, क्योंकि ए इसका निपटान आसान है, बी यह पुनः चक्रण योग्य है, सी यह अधिक पर्यावरण मित्रवत है। और आगे पांच नंबर प्रश्न है, प्लास्टिक हमारे लिए वरदान या अभिशाप, तर्क सहित व्याख्या कीजिए। और इसका उत्तर इस प्रकार है, प्लास्टिक हमारे लिए वरदान है क्योंकि यह तापरोधक होती है, आवाज़ कम होती है, इसमें दीमक और जंग नहीं लगता है, हल्का और आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाया जा सकता है और सस्ते भी मिलते हैं। परंतु यह हमारे लिए अभिशाप भी है क्योंकि जिस प्लास्टिक के बैग में भोजन बच्चों को देते हैं, प्लास्टिक में मौजूद रासायनिक पदार्थ भोजन में मिल जाते हैं, जिससे काफ़ी हानि पहुंचती है। प्लास्टिक जल्दी कंपोस्ट भी नहीं होते हैं। आगे छह नंबर प्रश्न है, क्या कचरे का निपटान केवल सरकार का उत्तरदायित्व है? अपने उत्तर का कारण लिखें। और इसका उत्तर है नहीं, क्योंकि यह हमारा भी उत्तरदायित्व है। हमें कचरा कम निकालना चाहिए। कचरे को फेंकने से पहले हमें चीज़ों का उपयोग और पुनः उपयोग करना चाहिए। आगे सात नंबर प्रश्न है, क्या कचरे के निपटान से संबंधित समस्याओं को कम करना संभव है? कैसे? उत्तर है हाँ, पुनः चक्रण योग्य सामग्री का उपयोग करके कचरे के निपटान से संबंधित समस्याओं को कम किया जा सकता है। आगे आठ नंबर प्रश्न है, क्या आपके विचार से रासायनिक उर्वरक के स्थान पर अपेक्षाकृत कंपोस्ट का उपयोग करना उत्तम है? क्यों? उत्तर है हाँ, क्योंकि रासायनिक उर्वरक के स्थान पर अपेक्षाकृत कंपोस्ट का उपयोग उत्तम होता है। कंपोस्ट का उपयोग द्वारा हम अपने कचरे का पुनः उपयोग करते हैं। आगे नौ नंबर का प्रश्न है, विद्यालय जाते समय रीना एवं संध्या ने दो चोकोबार खरीदा। संध्या ने इसके रैपर्स को कचरा पेटी में डाला, जिससे सड़क की सुंदरता नष्ट ना हो। रीना ने अपने चोकोबार के रैपर्स सड़क पर ही फेंक दिया। संध्या ने किस मूल्य का प्रदर्शन किया? और इसका उत्तर इस प्रकार है। संध्या का कार्य स्वच्छता को दर्शाता है एवं कचरा एक जगह रखने पर उसका उठाव संभव हो सकता है। यदि आज का यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें।